SIDDHARTH PVT ITI combine class trade fitter and welder cutting tools chisel में आज जानेंगे चीजल के बारे में, जिसे हिंदी में छेनी के नाम से जानते हैं। आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं इसके कुछ मुख्य बिंदु। पहला, चीजल है क्या? दूसरा, चीजल किस धातु से बना होता है? तीसरा, चीजल कितने प्रकार के होते हैं? चौथा, चीजल के भागों के नाम। पांचवा, मेटल के आधार पर चीजल के कोण कितने रखे जाते हैं? छठा, कार्य के आधार पर चीजल के प्रकार कितने होते हैं? आइए बिना समय गवाए शुरू करते हैं। पहला, चीजल है क्या? तो इसका जवाब है, चीजल एक प्रकार का कटिंग टूल्स है जिसके द्वारा मेटल को छीलने और काटने का कार्य किया जाता है। दूसरा, चीजल किस धातु से बना होता है? तो इसका जवाब है, यह हाई कार्बन स्टील को फोर्ज करके बनाया जाता है तथा इनकी बॉडी के क्रॉस सेक्शन को हेक्सागोनल अथवा ऑक्टागोनल रखा जाता है तथा इनके हेड को 40 डिग्री से 70 डिग्री के कोण पर रखा जाता है। चीजल के निचले भाग को घिसकर शार्प कटिंग एज बना लिया जाता है। उसके बाद कटिंग एज को हार्ड एंड टेम्पर कर लिया जाता है। अब सवाल आता है, चीजल में क्या-क्या भाग होते हैं? तो ऊपर से देखेंगे तो सबसे ऊपर का भाग स्ट्राइकिंग हेड, बीच वाला भाग बॉडी, उससे थोड़े थोड़ा नीचे टेपर भाग और सबसे नीचे वाला भाग कटिंग एज कहलाता है। तीसरा सवाल आता है, चीजल कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका जवाब है, अकॉर्डिंग टू शेप अर्थात आकृति के आधार पर चीजल दो प्रकार के होते हैं। पहला हॉट चीजल, दूसरा कोल्ड चीजल। अब बात आती है हॉट चीजल क्या है। इस चीजल का उपयोग ब्लैक स्मिथी सेक्शन में किया जाता है, जिसमें हॉट जॉब को काटने के लिए इसकी उपयोग होती है। इसकी बनावट हैमर की तरह होती है, जिसके बीच में हैंडल फिट होता है। हॉट मेटल को काटते समय इसकी कटिंग एज को पानी से बार-बार ठंडा करते हैं, जिसके कारण यह हार्ड एंड टेम्पर होता रहता है। दूसरा है कोल्ड चीजल। यद्यपि इस प्रकार के चीजल का उपयोग प्रत्येक शॉप में होता है, परंतु इसका मुख्य उपयोग फिटिंग शॉप में किया जाता है।
अब बारी आती है कार्य के अनुसार चीजल के प्रकार, तो इसमें आते हैं पहला फ्लैट चीजल। इस चीजल की विशेषता यह है कि इसकी कटिंग एज को थोड़ी सी राउंड रखी जाती है ताकि चिपिंग करते समय इसका एज गहराई तक प्रवेश नहीं करती है। इस चीजल का मुख्य उपयोग चौड़ी सतहें छीलने और रॉड को कटिंग करने के लिए किया जाता है। दूसरा क्रॉस कट चीजल। इस चीजल को कैप चीजल के नाम से भी जाना जाता है। इसकी कटिंग एज की चौड़ाई बॉडी से कुछ अधिक रखते हैं, जिससे मेटल को काटते समय इसकी कटिंग एज अधिक गहराई तक कटिंग करते हैं और फंसते नहीं हैं। इस चीजल का मुख्य उपयोग ग्रुप्स काटने, शाफ्ट्स और पुलीज में कीवे, चाबी घाट काटने के लिए किया जाता है। तीसरा आता है डायमंड पॉइंट चीजल। इसका प्रयोग भी भी ग्रुप्स काटने, कॉर्नर्स को शार्प करने में किया जाता है। चौथा हाफ राउंड चीजल। इस चीजल का मुख्य उपयोग इसेंट्रिक होल्स को ठीक करके सेंटर में लाने, बेयरिंग बुशेज में ऑयल वे काटने के लिए किया जाता है। पांचवा है काउ माउथ चीजल। इस चीजल की बनावट काउ के माउथ जैसी होती है। इसका मुख्य उपयोग गैस्किट में होल बनाने के लिए किया जाता है। छठा है साइड कटिंग चीजल। इस चीजल का मुख्य उपयोग चिपिंग एवं पहले से बनाई गई कटर वेज तथा ग्रुप से एक्स्ट्रा मटेरियल के क्लीनिंग के लिए किया जाता है। सातवां वेव चीजल। इस चीजल का मुख्य उपयोग ड्रिल होल बनाने के लिए ड्रिल होल बनाने के लिए किया जाता है और ड्रिल होल बनाने के बाद इसके बीच जो मेटल एक्स्ट्रा बची रहती है उस एक्स्ट्रा मेटल को काटने के लिए किया जाता है। तो ये कुल सात प्रकार के चीजल हैं जिनका मैंने वर्णन किया है। अब बात आती है अलग-अलग मेटल के लिए चीजल एंगल कितनी होती है, तो आइए जानते हैं। पहला एल्यूमिनियम, लीड, जिंक के लिए 35 डिग्री, कॉपर, ब्रास के लिए 40 डिग्री, रोट आयरन के लिए 50 डिग्री, कास्ट आयरन एवं जनरल वर्क के लिए 60 डिग्री, कास्ट स्टील के लिए 70 डिग्री रखी जाती है। अब बात आती है स्पेसिफिकेशन ऑफ चीजल, अर्थात चीजल की स्पेसिफिकेशन किस आधार पे करते हैं। तो चीजल की स्पेसिफिकेशन चीजल की लंबाई, उसकी कटिंग एज, उसकी चौड़ाई एवं शेप, आकार के अनुसार किया जाता है। जैसे अगर हमें फ्लैट चीजल लेनी है तो कहनी होगी फ्लैट चीजल इंटू कुछ भी उसका लंबाई मान लीजिए कि 200 एम एम इंटू उसकी चौड़ाई अगर 25 एम एम है तो मैंने बोला 25 एम एम। अब कटिंग एंगल ऑफ चीजल, अब चीजल का कटिंग एंगल कितनी रखी जाती है, इसके बारे में जानना है। जैसे फ्लैट चीजल, फ्लैट चीजल है तो अगर हम स्टील में इसका यूज करेंगे तो इसका कटिंग एंगल कितना रखेंगे, कास्ट आयरन में करेंगे तो कितना रखेंगे, कॉपर और ब्रास में रखा ब्रास मेटल को अगर कटिंग करना हो तो कितना रखेंगे, जिंक और एल्युमिनियम की अगर कटिंग करना हो तो कितना रखेंगे। तो जानते हैं, जैसे फ्लैट चीजल है तो इसके लिए स्टील के लिए 70 डिग्री, कास्ट आयरन के लिए 60 डिग्री, कॉपर एवं ब्रास के लिए 45 डिग्री, जिंक एवं एल्युमिनियम के लिए 35 डिग्री। दूसरा cross cut chisel, cross cut chisel steel के लिए 70 डिग्री, कास्ट आयरन के लिए 60 डिग्री, कॉपर एवं ब्रास के लिए 45 डिग्री, जिंक एवं एल्यूमिनियम के लिए 35 degree. Diamond point chisel steel के लिए 60 डिग्री, कास्ट आयरन के लिए भी 60 डिग्री, कॉपर एवं ब्रास के लिए भी 60 डिग्री, जिंक एवं एल्यूमिनियम के लिए भी 60 डिग्री रखते हैं। चौथा half round, half round chisel भी स्टील के लिए 45 डिग्री, कास्ट आयरन के लिए 45 डिग्री, कॉपर एवं ब्रास के लिए 45 डिग्री, जिंक एवं एल्यूमिनियम के लिए 45 डिग्री रखते हैं। अब बात आती है एंगल्स ऑफ चीजल, कटिंग और पॉइंट एंगल, रैक एंगल तो जानेंगे, और उसके बाद क्लियरेंस एंगल, not कुछ मुख्य पॉइंट। पहला कटिंग और पॉइंट एंगल, ये क्या होता है? तो सॉफ्ट मेटल के लिए लो एंगल और हार्ड मेटल के लिए हाई एंगल रखी जाती है। दूसरा, चीजल के हेड को बार-बार पीटने से उसके हेड छतरी की तरह फैल जाते हैं, जिसे मशरूम हेड कहते हैं। ये थे चीजल के बारे में रोचक जानकारियाँ। आ, इसको बढ़िया से सुने, फिर से इसको नोटबुक में नोट करें और गहराई से इसका अध्ययन करें। अगर ज़रूरत पड़े तो किताब का भी सहारा लें। बहुत बहुत धन्यवाद।